Hello everyone, my name is Chandan Singh and welcome to my channel. Guys, अगर आप स्टोरी को पढ़ें अगर रोज, तो इस स्टोरी में कुछ ना कुछ आपको ज़रूर मिलेगा, कुछ अच्छे वर्ड्स मिलेंगे, कुछ फ्रेजेस मिलेंगी। ये भी एक अच्छा तरीका है अंग्रेजी को अच्छा करने का गाइस। कुछ ना कुछ आपको रीड करना है। कई लोग नॉवेल्स पढ़ते हैं, कई मैगजीन्स पढ़ते हैं, तो आपको स्टोरी बुक खरीदें और स्टोरीज पढ़ें। जैसे मैंने आज उठाया है, ये NCERT की किताब है, क्लास एट्थ की किताब है। कहने को क्लास एट्थ है बट अच्छे अच्छे ग्रेजुएशन वाले को भी फेल कर सकती है। कुछ ऐसे सेंटेंसेज और वर्ड्स होते हैं गाइज। तो इस तरह से अगर मैं कुछ लाऊं आपके लिए तो कहीं ना कहीं बेनिफ-, मतलब बेनिफिट मिलेगा आपको। तो आज एक फर्स्ट चैप्टर पढ़ के देखते हैं, अच्छा लगे तो आप मुझे बताइएगा तो मैं वो लाऊंगा। तो ये पीडीएफ मैंने डाउनलोड किया है गूगल से, आप भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या कुछ आपको सीखने को मिलता है गाइस। ये है how the camel got his hump, chapter का नाम है how the camel got his hump, यानी कि ऊंट को कैसे उसका कूबर मिला। ऊंट के ऊपर एक रहता है ना, एक पफी सा कुछ रहता है, कूबड़ कहते हैं, तो कैसे उसको कूबड़ मिला। तो हम्प का मतलब समझ ही गया। तो इसको पढ़कर देखते हैं, कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा गाइस। चलिए, सो गाइस स्टोरी के दो हिस्से हैं, तो अभी ये फर्स्ट पार्ट है, इसको पहले देखते हैं गाइस। यहाँ लिखा है कि the world had just begun. देखिए हैड का इस्तेमाल हुआ है, पास्ट परफेक्ट है, कि जो संसार है वो अभी शुरू ही हुआ था। And the animals were working for humans, और जो जानवर जो थे वो काम कर रहे थे इंसानों के लिए। संसार शुरू हो गया था और जानवर इंसानों के लिए काम कर रहे थे, तो वर वर्किंग है, आपका पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल हुआ है। There was one lazy animal, अब यहाँ वॉज का इस्तेमाल हुआ है देयर के साथ, कि एक सुस्त सा जानवर था, that did nothing. अब यहाँ दैट किसके लिए यूज हुआ है, ये रिलेटिव प्रोनाउन है कि दैट यानी कि जो, did nothing कुछ नहीं करता था, एंड सेड नथिंग और कुछ नहीं कहता था, बट हम्प वो आवाज निकालता था, हम्प हम्प ऐसे आवाज निकालता था, कुछ करता नहीं था, कुछ कहता नहीं था। अब यहां पर डिड, वैसे तो did nothing का ये भी मतलब होता है कि कुछ नहीं किया, सेड नथिंग का मतलब होता है कुछ नहीं कहा, लेकिन आप ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि कुछ नहीं करता था, जैसे कि वो बच्चों से प्यार करता था, ही लव्ड चिल्ड्रन, और उसने बच्चों से प्यार किया, ही लव्ड चिल्ड्रन। तो फीलिंग के हिसाब से होता है, ठीक है। आगे देखिए, even the clever djinn was at his wits end. अब कह रहे हैं कि यहां तक कि जो क्लेवर, जो चालू जिन था, एक्चुअली जिन की इसमें स्पेलिंग डी से डी साइलेंट है, तो जो क्लेवर जिन था, जो जिनी होता है ना, जिनी जादूगर टाइप जो होता है जिनी, तो जो क्लेवर जिन था was at his wits end. अब आपको सीखने को मिला एट his wits end. इसे आप सीख लीजिए। हिज की जगह आप बदल सकते हैं माई, योर, इस तरीके से। इसका मतलब है कि जब आपकी बुद्धि काम ना करे, विट मतलब बुद्धि, एंड मतलब खत्म, कुछ समझ में ना आए क्या करे यार, एकदम पजल्ड हो जाए, वहां पर हम कहते हैं एट फलाना विट्स एंड, जैसे कि I am at my wits end. जो भी मिला आप उसको नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। मैंने कुछ वर्ड्स मीनिंग भी तैयार किए हैं, तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं। इन द बिगिनिंग यानी कि शुरुआत में, when the world was new, जब संसार नया था, and the animals were just beginning to work, और जो एनिमल्स है were just beginning to work for man, वो इंसानों के लिए काम करना शुरू ही कर रहे थे। देयर वाज अ कैमल, एक ऊंट था, and he lived in the middle of howling desert. He lived, वो रहता था, इन द मिडिल ऑफ, के बीच में, इन द मिडिल ऑफ का मतलब है के बीच में, हॉलिंग डेजर्ट, हाउलिंग, ये इसको हाउल ही बोलेंगे, हाउलिंग डेजर्ट। हाउलिंग का मतलब है कि बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बड़ा, ग्रेट, और डेजर्ट मतलब रेगिस्तान, बहुत बड़े रेगिस्तान के बीच में वो रहता था। Because he did not want to work, क्योंकि वो काम करना नहीं चाहता था। आप इस कहानी से देखिए टेंस का कितना अच्छा इस्तेमाल है, उसको भी समझिए। He ate sticks and thorns and prickles. He ate, वो खाता था, स्टिक्स यानी कि जो स्टिक वगैरह है वो खाता था, थॉर्न्स मतलब जो कांटे हैं वो खाता था, एंड प्रिकल्स भी जो नुकीली चीजें होती हैं कांटेदार वो खाता था। And when anybody spoke to him, और जब कोई उससे बात करता था, he said, वो कहता था हम्प, वो सिर्फ हम्प कहता था, जस्ट हम्प, सिर्फ वो हम्प कहता था, एंड नो मोर, और कुछ भी नहीं। आगे देखिए, presently the horse came to him on Monday. देखिए प्रेजेंटली का मतलब आपको लग रहा होता है कि प्रेजेंट टाइम में, प्रेजेंटली का एक और मतलब होता है कि शीघ्र ही, तुरंत बाद। तो तुरंत ही द हॉर्स केम, एक घोड़ा आया, टू हिम, उसके पास, ऑन मंडे मॉर्निंग, यानी कि मंडे की सुबह एक घोड़ा आया, with a saddle on his back. तो उसके पीठ पर क्या था, एक सैडल था। सैडल क्या होता है, जो एक सीट जैसा होता है ना घोड़े के ऊपर जो पीठ पर होता है, जिसपे आप बैठ के माउंट करते हैं, तो वो सैडल था on his back. And said, और उसने कहा, camel, O camel, come out, बाहर आओ, and trot like the rest of us. Trot का मतलब होता है घोड़े की चाल चलना, दुलत्ती चलना, तो हमारे जैसे चलो, ट्रॉट यानी कि उस तरीके से चलो, like the rest of us, जैसे हम लोग चलते हैं उस तरीके से चलो। तो आपको ट्रॉट मिल गया नया। Hump said the camel, camel ने फिर बोला हम्प।
And the horse went away, घोड़ा वहां से चला गया। एंड टोल्ड द मैन, आदमी के पास गया और आदमी से सारी बात कही। प्रेजेंटली, शीघ्र ही, the dog came to him, एक कुत्ता उसके पास आया। With a stick in his mouth, उसके मुंह में एक स्टिक था। ये जो आप देखते हैं ना, जैसे विद से चालू है, with a stick in his mouth, ये सब क्या कहलाते हैं? प्रेपोजिशनल फ्रेज कहलाते हैं। तो ये प्रेपोजिशनल फ्रेजेस बहुत जरूरी हैं। ये दो काम करते हैं, एडजेक्टिव का भी काम करते हैं, एडवर्ब का भी काम करते हैं। तो डॉग केम टू हिम आया, with a stick in his mouth, अपने मुंह में एक स्टिक लेकर आया, एंड सेड, और कहा, camel O camel come and fetch and carry like the rest of us. आओ, अब यहां पर देखिए फेच एंड कैरी आपका ये एक फ्रेज है। अब इसका क्या मतलब होता है? फेच एंड कैरी का मतलब होता है ऐसा काम करना कि कहीं से कोई चीज लाओ, उसको ढो, ढोना, लाना, रखना, जमा करना, इस तरह के जो काम होते हैं फेच एंड कैरी, यानी कि एक सर्वेंट की तरह आपको काम करना है, वो चीज लाओ, उसको यहाँ रख दो, उसको फेच एंड कैरी कहते हैं। तो बोला कि कैमल आओ और चलो हमारे साथ, जैसे हम काम करते हैं उस तरीके से काम करो, फेच एंड कैरी वाला काम करो। Hump said the camel, camel ने फिर बोला hump. And the dog went away, कुत्ता भी वहां से चला गया। एंड टोल्ड द मैन, और उसने आदमी को जाकर बोला। प्रेजेंटली, शीघ्र ही, द ऑक्स केम, ऑक्स यानी कि बैल आया, केम टू हिम, उसके पास आया, with the yoke on his neck, उसके गले पे योक था। योक आपने देखा होगा कि दो बैल होते हैं और ऐसे कुछ ऐसे रखा हुआ रहता है, यू नो, एक कांवड़ जैसा रखा हुआ रहता है, फिर वो प्लाउ करते हैं, जोतते हैं, तो उसे योक कहते हैं, लकड़ी का जो होता है। तो योक ऑन हिज नेक, उसके नेक पे योक था। एंड सेड, उसने कहा, camel O camel come and plough like the rest of us, आओ और हमारे जैसे जोतो। इसको प्लो भी कह सकते हैं, लेकिन ज्यादातर प्लाउ ही कहा जाता है। कई लोग प्लो कहते हैं और कई लोग प्लाउ कहते हैं, ज्यादातर जो है प्लाउ ही होता है। हमारे जैसे जोतो। Hump said the camel, camel ने फिर कहा hump. And the ox went away, और जो बैल है वहां से चला गया। एंड टोल्ड द मैन, उसने भी आदमी से जाकर बात बताई। At the end of the day, अब ये छोटे छोटे फ्रेज है, at the end of the day, at the end of the month, इसे रट लिया कीजिए। तो जब दिन खत्म होता है, the man called the horse and the dog and the ox together, आदमी ने उन सबको एक साथ बुलाया। एंड सेड, कहा, थ्री ओ थ्री, अरे तीनों, I am very sorry for you, मुझे तो बड़ा दुख है तुम, तुम्हारे लिए। देखिए ये वो आदमी है, ये हॉर्स, ये ऑक्स और ये dog. But that hump thing in the desert can't work, मुझे तो बहुत, मैं सॉरी महसूस करता हूँ, लेकिन वो जो हम्प थिंग है, यानी कि वो जो ऊंट है जो हम्प हम्प करता है इन द डेजर्ट, जो कि डेजर्ट में है, कांट वर्क, वो काम नहीं कर सकता है। और he would have been here by now, by now मतलब अब तक, he would have been here मतलब अब तक तो वहां होता, मतलब तुम तीनों की तीनों उसके पास गए उसे बुलाने के लिए, लेकिन वो आया नहीं, सिर्फ हम्प हम्प कह रहा है। तो जो हम्प थिंग है वो अब तक तो यहाँ होता है, यानी कि वो काम नहीं करना चाहता, ही कांट वर्क, वो काम नहीं कर सकता है, ठीक है। So I am going to leave him alone, इसलिए मैं उसे अकेला छोड़ने जा रहा हूँ। गोइंग टू का इस्तेमाल है, जैसे I am going to beat you, I am going to kill him, इस तरीके से। And you must work double time, तुम्हें डबल टाइम काम करना ही चाहिए, to make up for it, कि कैमल काम नहीं करेगा तो उसका मेकअप करने के लिए, उसकी भरपाई करने के लिए, मेकअप एक फ्रेजल वर्ब है, इसका इस्तेमाल हुआ है, तो मेकअप करने के लिए you must work double time, तुम्हें डबल टाइम काम करना पड़ेगा। That made the three very angry. अब यहाँ पर देख रहे हैं पॉजिटिव सेंटेंस का इस्तेमाल हुआ, जैसे you are making me cry, तुम मुझे रुला रहे हो, you made me angry, तुमने मुझे गुस्सा दिला दिया। उसी तरीके से that made the three very angry, that मतलब वो जो बात उसने बोली आदमी ने, उसने तीनों को गुस्सा दिला दिया। And they held a panchayat, उन्होंने एक पंचायत रखी, तो पंचायत रखने के लिए होल्ड होता है, तो होल्ड का सेकेंड फॉर्म हेल्ड हो गया। They held a panchayat on the edge of the desert, यानी कि जो डेजर्ट था, वो जो रेगिस्तान था, उसके एज पर, उसके किनारे पर उन्होंने एक पंचायत को ऑर्गेनाइज किया, हेल्ड किया। And the camel came chewing cud, और कैमल वहां आया च्यू कड, एक और नया वर्ड आपको मिल गया च्यू कड। च्यू कड का मतलब होता है जुगाली करना। आपने देखा होगा जानवर मुंह चलाते हैं, ऐसे करते रहते हैं, मतलब पहले वो खाते हैं, फिर बैठ करके उसी खाने को निकाल के वो और फिर चबाते हैं वो, तो उसको च्यू कड कहते हैं, जुगाली करना। तो कैमल जो है वो जुगाली करता हुआ आया एंड लाफ्ट, वो हंसा एट देम, उन तीनों पर हंसा। Then he said, उसने कहा हम्प, फिर उसने हम्प कहा, एंड वेंट अवे अगेन, और फिर वहां से चला गया। प्रेजेंटली यानी कि शीघ्र ही, there came along the, there came वहां आया, along the jinn, along the jinn who was in charge of all desert. There came along, अच्छा केम अलोंग वहां पर आया जिन, जिन वहां पर आया, who was in charge of all desert, जो उस पूरे डेजर्ट का इंचार्ज था। Rolling in a cloud of dust, वो कैसे आया? रोलिंग, रोल करता हुआ आया इन क्लाउड ऑफ डस्ट, यानी कि एक डस्ट, धूल मिट्टी का एक क्लाउड सा बन गया, उसमें रोल करता हुआ। जिन कैसे आते हैं? ऐसे आते हैं। तो जिन आया। Jinn of all deserts said the horse, horse ने कहा, जिन ऑफ ऑल डेजर्ट, सारे डेजर्ट के जिन, is it right for anyone to be idle, क्या ये सही है किसी के लिए टू बी आइडल, आइडल मतलब खाली बैठना। सेड the जिन, जिन ने कहा सर्टेनली नॉट, बिल्कुल भी नहीं, सर्टेनली नॉट। तो ये सब छोटी छोटी चीजें रट लीजिए। Well said the horse, horse ने कहा, there is a thing in the middle of your desert, एक चीज है आपके इस रेगिस्तान के बीच में, विद अ लॉन्ग नेक, जिसकी गर्दन लंबी है, एंड लॉन्ग लेग्स, जिसकी टांगे लंबी है, and he hasn't done a stroke of work. देखिए अब एक और आपको चीज नया मिला, स्ट्रोक ऑफ वर्क।
Stroke of stroke of work पूरा इडियम फ्रेज में आता है, इसका मतलब है कि जरा सा काम भी नहीं। जैसे आप स्पोकन इंग्लिश में कह सकते हैं कि I haven't done a stroke of work, मैंने जरा सा भी काम नहीं किया। स्ट्रोक ऑफ वर्क अच्छा है। तो उसने जरा सा भी काम नहीं किया है सिंस मंडे मॉर्निंग, मंडे की सुबह से उसने जरा सा भी काम नहीं किया है। ही वोंट ट्रॉट, घोड़ा कह रहा है कि वो तो चलेगा भी नहीं, हमारी तरह दुलाती भी नहीं मारेगा, मतलब जो दुलाती क्या बोलते हैं उसको, घोड़े की चाल में भी नहीं चलेगा। Whew said the jinn whistling, मतलब एक सिटी जैसा you know मुंह बनाते हुए उसने बोला, वो ऐसे व्यू करते ना, एक एक्सप्रेशन है ये, बहुत सरप्राइज होने का, whew like this. That's my camel, वो मेरा कैमल है। What does he say about it, वो इसके बारे में क्या कहता है, काम के बारे में क्या कहता है। He says hump, वो तो जी हम्प कहता है। एंड he won't plough, वो तो प्लाउ जोतेगा भी नहीं। सेड the ox, ox ने जवाब दिया कि वो तो जी कुछ ही नहीं कहता, बस हम्प हम्प कहता है और वो प्लाउ भी नहीं करेगा। Very good said the jinn, जिन ने कहा बहुत अच्छा। I will hump him if you will kindly wait a minute. अब यहाँ हम्प हिम का मतलब है कि I will teach him a lesson, I will मतलब मैं उसे राइट टाइम कर दूंगा, ये वाली फीलिंग दे रहा है ये hump. I will hump him if you will kindly wait a minute, अगर तुम थोड़ा इंतजार करो तो मैं उसको ठीक करता हूँ। आगे देखते हैं, अब कहानी का पार्ट टू शुरू होता है। The jinn remonstrated with the camel. अच्छा, रिमॉन्स्ट्रेट का मतलब होता है कि विरोध करना, आप कुछ कर रहे हो उसका मैं विरोध करूं, उसके साथ विद लगता है। तो जिन ने विरोध किया कैमल का, तो नया वर्ड आपको मिल गया रेमॉन्स्ट्रेट, लिख लिया कीजिए। Who said hump, यानी कि वो कैमल जो हम्प हम कहता था उसके साथ जिन ने विरोध किया कि नहीं तो गलत है। The camel's beautiful back suddenly grew a lump, तो कैमल का जो ब्यूटीफुल बैक था, उसका बैक बहुत अच्छा था, खूबसूरत था, ग्रू अ लंप, उसमें लंप यानी कि कुछ छोटा सा कुछ निकल आया। Which was the camel's hump, जो कि कैमल का कुबड़ था। The jinn assured the camel his hump would always be a help not a hindrance. तो अचानक जब जिन गया उसे ठीक करने के लिए और जिन जो था वो बिल्कुल उसका विरोध कर रहा था, तो हो सकता है जिन ने ऐसा कुछ कर दिया हो, तो कैमल का अचानक वो एक लंप सा आ गया और जिन ने कहा कि जिन ने भरोसा दिलाया कि camel assured the camel his hump would always be a help, कि उसका जो ये कुबड़ है ये हमेशा उसकी मदद करेगा, not a hindrance, वो बाधा नहीं बनेगा, ऐसा जिन ने कहा। The jinn rolled himself up, जिन फिर रोल होता हुआ ऊपर चला गया, इन his dust cloak, अपने डस्ट क्लोक में। डस्ट क्लोक मतलब एक गुब्बार, एक एक you know मिट्टी, धूल मिट्टी का जो गुब्बार भंवर सा बन के उसमें चला गया। And took a walk across the desert, और पूरे डेजर्ट का एक वॉक ले लिया ऐसे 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 करके। And found the camel looking at his own reflection, और उसने फाउंड the camel, उसने कैमल को देखा, लुकिंग, अब कैमल के बाद है लुकिंग, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है कि वो देख रहा था एट हिज ओन रिफ्लेक्शन, अपने ही परछाई को, in a pool of water, एक एक पूल ऑफ वाटर था, उसमें देख रहा था वो, यू नो वाटर का पूरा एक बना हुआ था, उसमें वो देख रहा था। My friend said the jinn, जिन ने कहा मेरे दोस्त, व्हाट्स दिस, ये क्या है? I hear of your doing no work. देखिए व्हाट्स दिस, ये क्या है? I hear, मैं सुनता हूँ, क्या सुनता हूँ? हियर ऑफ होता है ना, तो हियर ऑफ, ऑफ के बाद क्या मैटर क्या है? तो योर, तुम्हारा, डूइंग नो वर्क, तुम्हारा कुछ ना काम करने का मैं सुनता हूँ, क्या है ये? The jinn sat down, जिन नीचे बैठा, with his chin in his hand, मतलब with his chin in his hand, हाथ पे अपना चिन रखा, while the camel looked at his own reflection in the pool of water. While जबकि, या वाइल है कि वाइल का मतलब जबकि, जो कैमल था looked at his own reflection, उसने खुद के रिफ्लेक्शन को देखा in the pool of water, उस वाटर में। You have given the three extra work ever since Monday morning, all on account of your idleness. I think यहाँ गिवन अप होना चाहिए, छोड़ दिया, गिव अप कर दिया। तीन तुम्हें जो काम दिए गए थे सिंस मॉर्निंग, मंडे मॉर्निंग को जो तुम्हें तीन काम दिए गए थे, तुमने उसे गिव अप कर दिया, all on account of your idleness. Account of का मतलब है के कारण, आइडलनेस मतलब अपने सुस्ती, मतलब जो सुस्त बैठे रहते हो उसके कारण तुमने छोड़ दिया। सेड the जिन, जिन ने कहा, and he went on thinking with his chin in his hand. और वो सोचता रहा। वेंट ऑन का मतलब क्या है? गो ऑन का मतलब होता है कंटिन्यू रखना, तो गो ऑन से बना वेंट ऑन, सेकेंड फॉर्म है, जैसे कि she went on crying, वो रोती रही। I went on speaking, मैं बोलता रहा। उसी तरीके से वो सोचता रहा, with his chin in his hand, अपने हाथ में अपना चिन रख करके। ये देखिए, ये चिन उसके हाथ में है, ये चिन टुड्डी हाथ में रखा हुआ है, और ये जो कैमल है ये अपनी परछाई को इस पूल ऑफ वाटर में देख रहा है। Hump said the camel, camel ने फिर कहा हम्प। अब देखिए, अब जिन कह रहा है सेड the जिन, जिन ने क्या कहा कि I shouldn't say that again if I were you. If I were you, अगर मैं तेरी जगह होता, I shouldn't say that again, मैं ये हम्प दोबारा नहीं बोलता। You might say it once too often, बहुत ज्यादा हो गया तो एक बार कह लो, लेकिन क्या है, I want you to work, मैं चाहता हूं तू काम कर भाई। And the camel said, camel ने कहा हम्प, फिर से हम्प कहा again, but no sooner had he said it, जैसे ही, नो सुनर का मतलब है जैसे ही, नो सुनर के बाद डिड या हैड का इस्तेमाल होता है, तो no sooner had he said it, जैसे उसने ये कहा, then he saw his back, उसने अपने बैक को देखा, that he was so proud of, जो बड़ा प्राउड था, puffing up and puffing up, और वो पफ अप होता चला गया into a great big hump, अब वो बड़ा सा हम्प बन गया, पहले तो छोटा लंप था, अब बहुत बड़ा हम्प हो गया। Do you see that, said the jinn, जिन ने कहा अब दिख रहा है ये, that's your very own hump that you have brought upon your very own self by not working. Very का मतलब यहाँ जरूर नहीं कि वेरी का मतलब बहुत ही हो, वेरी का मतलब ठीक, बिल्कुल, ऐसे भी दिखाता है ये। ये तुम्हारा बिल्कुल, ये तुम्हारा ही हम्प है, that you have brought upon, जो तुम लाए हो, योर वेरी ओन सेल्फ, बिल्कुल खुद ही लाए हो, बाय नॉट वर्किंग, ना काम करके, यानी कि तुमने काम नहीं किया है उसकी वजह से भैया ये कुबड़ तुम्हारा निकल आया है।
Today is Thursday, आज थर्सडे है। And you have done no work, तुमने कोई काम नहीं किया है सिंस मंडे, मंडे से तुमने अब तक कोई काम नहीं किया है। When the work begin, यानी कि जब काम शुरू हुआ तब से तुमने कुछ नहीं किया है। Now you are going to work, अब तुम काम करोगे। You are going to work का मतलब कि अब तय है कि तुम करोगे। हिंदी में देखें तो तुम करने जा रहे हो, लेकिन गोइंग टू और विल का फर्क देखेंगे ना तो गोइंग टू में बिल्कुल तय तमन्ना वाली बात होती है। ऐसे I am going to watch a movie tonight, मतलब तय है कि मूवी देखूंगा, ये है फ्यूचर को दिखाता है। How can I said the camel, camel ने कहा कैसे मैं काम कर सकता हूँ, with this hump on my back, मेरे बैक पे हम्प है, मैं कैसे काम कर सकता हूँ। That has a purpose said the jinn, जिन ने कहा कि इस हम्प के पीछे भी एक उद्देश्य है, एक पर्पस है। All because you missed this three days, all because क्योंकि तुमने ये तीन दिन मिस कर दिए, you will be able to work now for three days without eating, अब तुम बिना खाए तीन दिन काम करोगे, बिना खाए। Because you can live on your hump, क्योंकि अब तुम अपने हम्प के सहारे रहोगे, बिना खाए भी रह सकते हो। And don't you ever say I never did anything for you, और ये मत कहना कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ नहीं किया है। Come out of the desert, इस डेजर्ट से बाहर आओ, and go to go to the three, उन तीनों के पास जाओ, एंड बिहेव, बिहेव का मतलब है कि काम करो, तीनों के पास जाओ और काम करना शुरू करो, बिहेव करो। And the camel went away, camel वहां से चला गया, टू ज्वाइन द थ्री, तीनों को ज्वाइन करने कैमल चला गया। एंड फ्रॉम दैट डे, उस दिन से, to this, from that day to this, उस दिन से अब तक the camel always wears a hump. Wears a hump का मतलब है कि अब कैमल के पास हमेशा वो हम्प रहता है। वी कॉल इट हम्प, हम इसे हम्प कहेंगे now, not to hurt his feeling, क्योंकि हम्प मतलब होता है ना कि तुझे ठीक कर दूंगा वाली बात, तो इसलिए एच यू एम पी कहेंगे। But he has never yet caught up with the three days. देखिए कैच अप विद, ये पूरा का पूरा एक होता है phrasal verb. Catch up with का मतलब होता है कि बराबरी करना, तो he has never yet caught up with the three days, वो जो तीन दिन उसने गवाए थे आज तक उसकी बराबरी नहीं कर पाया, भरपाई नहीं कर पाया। That he missed at the beginning of the world, जब संसार की शुरुआत हुई थी उसने तीन दिन अपने खर्च कर दिए थे, वो आज तक वो पूरा नहीं कर पाया। And he has never yet learn how to behave, और अब तक वो ऊंट ने ये नहीं सीखा है कि कैसे काम करे, मतलब वो आइडल ही रहता है। तो ये है कहानी दोस्तों, कुछ समझ में आया? तो कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलता है। तो मैंने कुछ वर्ड्स तैयार किए हैं दोस्तों, आप इसका ना एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस तरह की कहानी अगर आपको पसंद आया करेगी तो फिर मैं पीडीएफ भी दूंगा, आज तो पीडीएफ नहीं है, आज आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इस।
Okay, तो बस, और ये जो ये पीडीएफ तो आप गूगल पे लिखेंगे ना कि NCERT class 8 English book, वो पीडीएफ आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। इस तरह की कोई भी कहानी आप पढ़े, मैं इस तरह से लाता रहूंगा, क्योंकि जो ncert के जो स्टूडेंट्स हैं 8वीं के हैं उनको भी कुछ सीखने को मिलेगा, तो उनका भी फायदा है। आगे चल के 9, 10th, 11th, 12th सब मैं लाता रहूंगा कभी-कभी, ताकि आपको फ़ायदा पहुंचे। तो देखिए एक किताब मतलब एक 8th क्लास की किताब में क्या कुछ आपको सीखने को मिल जाता है। अगर आपको 3 वर्ड ही मिल जाए, 5 वर्ड ही मिल जाए तो अच्छा ही है। चलिए गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.